आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ holi special मालपुआ का रेसिपी। इसमें मैंने बहुत ज़्यादा मेहनत बिल्कुल नहीं किया है और बिना मेहनत के ही ये बहुत ही टेस्टी बनती है। एक बार आप इसे ऐसे बना के देखिए। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं Moumita, cook with Mrs Bose में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने इधर मैदा का इस्तेमाल किया है, पर आप चाहे तो आटा से भी बना सकते हैं। एक कप मैदा के साथ मैंने इधर वन फोर्थ कप सूजी का इस्तेमाल किया। आप चाहे तो सूजी बारीक भी ले सकते हैं, नहीं तो मोटा दाना का भी चलेगा। इसके बाद मैंने लिया है सौंफ। सौंफ को मैंने दरदरा सा कूट लिया है, एकदम फाइन पाउडर मैंने नहीं बनाया है, बस दरदरा सा कूट लिया है। अच्छे से मिक्स कर लेना है। उसके बाद इसमें मिलाएंगे दूध, और इसमें मैंने कोई भी खोआ या क्रीम का इस्तेमाल नहीं किया है। एकदम मालपुआ को सिंपल रखा है। ऐसे सिंपल बना के देखिए कि ये सच में खाने में कितनी टेस्टी लगती है। बस इसे दूध डाल के ही घोलना है। आप चाहे तो आधा दूध आधा पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं, पर दूध डाल के बनाने से ये सच में बहुत टेस्टी बनती है। और इसे एकदम मोटा बैटर जैसा बनाना नहीं है, इसे पतला ही रखना है, मतलब गाढ़ा बिल्कुल नहीं करना है इसे। तो पतला करके मैंने घोल लिया है। अब इसे पाँच मिनट तक रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे, इससे सूजी अच्छे से फूल जाएगी। अब मैंने लिया है एक कढ़ाई। कढ़ाई के अंदर मैंने डाल दिया है एक कप करीब चीनी। जितना मैंने इधर चीनी लिया है उतना ही हमें पानी भी यूज़ करना है। तो चीनी और पानी का क्वांटिटी सेम होना चाहिए, क्योंकि हमें चाशनी बनाना है और चाशनी हमें एक तार या दो तार का नहीं बनाना है, हमें बिल्कुल चिपचिपी सा चाशनी बनाना है। अब इसमें हम मिला देंगे इलायची। इलायची को मैंने हल्का सा कूट लिया है, आप चाहे तो इलायची का पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। आप चाहे तो केसर का भी यूज़ कर सकते हैं, पर मैंने केसर का इस्तेमाल नहीं किया है। पहले ही मैंने बोला है कि ये रेसिपी एकदम सिंपल रखा है। सिंपल कभी ऐसे मालपुआ बना के देखिए, ये सच में बहुत टेस्टी बनती है। तो चीनी अच्छे से मेल्ट हो गया और इसे पाँच मिनट तक मैंने पकाया है। अब इसे चेक कर लेते हैं कि ये अच्छे से चिपचिपा हुआ है कि नहीं। हाँ, ये बिल्कुल चिपचिपा सा हो गया है। हमें बिल्कुल ऐसे ही चाशनी चाहिए। तो चाशनी है बिल्कुल रेडी। अब गैस का फ्लेम हमें बंद कर लेना है और बंद करके इसे साइड करके हम रख देंगे। तो इस घोल को मैंने पंद्रह मिनट तक छोड़ के रखा था। तो इससे क्या होता है ना, जो सूजी है वो अच्छे से दूध एब्जॉर्ब कर लेती है और फूल जाती है। तो इसीलिए मैंने और थोड़ा सा दूध इसमें ऐड कर लिया है, क्योंकि हमें बिल्कुल घोल पतला चाहिए, मोटा नहीं चाहिए। ऐसे एक धार में ये गिरना है, रुक रुक के बिल्कुल नहीं गिरना है, नहीं तो हमारा मालपुआ क्या होगा ना, वो मोटा सा हो जाएगा और खाने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। अब मैंने ऑयल ले लिया है और ऑयल को कर लेना है गरम। बहुत ज़्यादा गरम नहीं करना है, बस मीडियम हीट करना है। उसके बाद एक एक करके पुआ को छोड़ना है और लो फ्लेम में ही इसे छोड़ेंगे। और छोड़ने के बाद हम क्या करेंगे, फ्लेम को कर लेंगे मीडियम। और जैसे ही ये धीरे धीरे फ्राई होता जाएगा तो इसे साइड करके और एक पुआ को हम छोड़ ले, छोड़ देंगे। तो इसे हम फ्राई करने के लिए राउंड सा कढ़ाई का इस्तेमाल नहीं करेंगे। ऐसे फ्लैट पैन का इस्तेमाल करने से क्या होता है ना, आपका जो पुआ है एकदम परफेक्ट बन के रेडी होता है। कढ़ाई में बनाने से एक जगह में पुआ बैठ जाता है और अच्छा नहीं बन पाता है। तो इसीलिए हमें क्या करना है ना, ऐसे फ्लैट शेप का ही बर्तन लेना है और पुआ बनाना है। आप चाहे तो एक साथ दो या चार भी बना सकते हैं। और ऐसे बनाने से ये बहुत अच्छे से फूलती है। तो देखिए, आप देख के समझ रहे होंगे कि ये बहुत अच्छे से फूला है। और हाँ, इसे बनाने के लिए ना मैंने बिल्कुल इधर आज कलर का इस्तेमाल नहीं किया है। आप चाहे तो हल्का कलर लाने के लिए येलो फूड कलर ऐड कर सकते हैं, पर मैंने एकदम बिना कलर का ही आज मालपुआ बनाए हैं। तुरंत कढ़ाई से निकालने के बाद गर्मा गर्म चाशनी में इसे डाल देना है। चाशनी भी हल्का सा गर्म ही होना चाहिए, एकदम ठंडा नहीं होना चाहिए। और पुआ को पैन से निकालने का तुरंत बाद ही हमें चाशनी में डाल देना है और अलट पलट के इसे निकाल लेना है। ये फटाफट चाशनी तुरंत एब्जॉर्ब कर लेती है। आप देख के ही आप समझ रहे होंगे कि ये कितना परफेक्ट बना है। अच्छे से चाशनी एब्जॉर्ब कर लेती है और खाने में तो इसका टेस्ट मत पूछिए, इतना ज़बरदस्त टेस्टी है ना कि आप समझ ही नहीं पाएंगे कि आप इसके अंदर मावा का यूज़ नहीं किया है। एक बार इस प्रोसेस से आप बना के देखिए, सच में आपको बहुत टेस्टी लगेगा। सामने होली आ रहा है तो आप आराम से इसे बना सकते हैं। इसे बनाने के लिए आपको ज़्यादा तामझाम करने का बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। बस जो चीज़ से हम बनाए हैं वो सबके घर में अवेलेबल रहता ही है। आराम से आप ऐसे बना सकते हैं। और देखिए कितना सारा चाशनी ये एब्जॉर्ब कर चुका है कि ऐसे करने से ही इसके अंदर से चाशनी टपक रहा है। तो ऐसे अगर पुआ बनता है तो किसको नहीं पसंद आएगा ये रेसिपी। तो देखिए एकदम अंदर रसीला है, रस से भरी। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिए।